देखिए, अगर आपको लग रहा है कि इतने दिन हो गए आईपीएल के बाद इंडियन क्रिकेट से कोई लड़ाई झगड़े की खबर नहीं आई, तो लीजिए आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसे पंड्या के बाद अब rohit sharma की किसके साथ अनबन हो गई है। नमस्कार, मैं हूं रौनक, रणतंत्र देख रहे हैं आप। रिजल्ट के हिसाब से भले ही मैच का कोई मतलब ना हो कल का, लेकिन आज के बाद टीम इंडिया में एक इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट होगी। आपको पता होगी ये बात कि वर्ल्ड कप के पंद्रह खिलाड़ियों के अलावा चार खिलाड़ी रिजर्व के तौर पर चुने गए थे, रिंकू, शुभमन, खलील अहमद और आवेश खान। फिर एक रिपोर्ट के मुताबिक खबर आई कि क्योंकि एक्स्ट्रा प्लेयर्स की जरूरत नहीं है, इसलिए कनाडा वाले मैच के बाद गिल और आवेश खान को वापस इंडिया भेजा जाएगा। आज की तारीख में शुभमन और आवेश फ्लोरिडा से मुंबई की फ्लाइट में बैठ रहे होंगे। वजह यह भी थी कि वैसे भी टीम के पास जायसवाल के रूप में ओपनर है जो बेंच पर बैठे हुए हैं, उन्हीं को मौका नहीं मिल रहा तो गिल के होने का क्या फायदा। वेस्ट इंडीज में तेज गेंदबाजों का भी कोई काम नहीं रहेगा, इसलिए आवेश खान को भी रखने का कोई फायदा नहीं है। खलील तो हैं, मुझे लगा बात तो सही है, लेकिन वापस भेजने की क्या जरूरत है। दुनिया का इतना अमीर क्रिकेट बोर्ड है, रख लेते साथ में। वैसे भी इस वक्त देश में इतनी गर्मी है, उनकी समर वेकेशन हो जाती। लेकिन कल जो खबरें आई हैं उन्होंने समझा दिया है कि बीसीसीआई ने गिल को वापस क्यों भेजा है। अमेरिका से ये रिपोर्ट आ रही है कि गिल को वापस डिसिप्लिनरी इशू की वजह से भेजा जा रहा है। सुनने में आया कि गिल अमेरिका गए तो टीम के साथ थे, लेकिन उसके बाद वहां जाकर टीम से अलग हो गए, मौज मस्ती काटा। गिल नेट प्रैक्टिस का भी हिस्सा नहीं बने, मेन मैच में भी टीम का हिस्सा नहीं रहे। न्यूयॉर्क का पाकिस्तान वाला मैच जहां पर रिंकू, आवेश और खलील दिखाई दिए थे, वहां पर भी गिल नदारत थे। गिल के ऊपर इल्जाम है कि वो टीम से अलग होकर साइड प्रोजेक्ट्स और कमिटमेंट में व्यस्त थे। हालांकि यह खबर आने के बाद एक बीसीसीआई अधिकारी ने बताया कि ऐसी कोई बात नहीं है और पहले से डिसाइडेड था कि गिल ग्रुप स्टेज के बाद इंडिया वापस आ जाएंगे। लेकिन लोगों का माथा तब ठनका जब उन्होंने देखा कि shubman gill rohit sharma को इंस्टा से अनफॉलो कर चुके हैं। अब देखो, बिना आग के लगे धुआं थोड़ी ना उठता है, इसलिए कई लोगों का यह मानना है कि गिल और रोहित के बीच सब कुछ सही नहीं चल रहा है। rohit sharma के फैंस कल दिन भर सोशल मीडिया पर गिल के खिलाफ भड़क रहे थे। उनका कहना था कि गिल को जितना सपोर्ट रोहित ने किया है उतना किसी ने नहीं किया। गिल की वजह से रोहित को शिखर धवन को ड्रॉप करने जैसा फैसला लेना पड़ा, लेकिन गिल ने बदले में क्या दिया? धोखा और unfollow. Gill fans disciplinary issue वाली बात को बीसीसीआई के सोर्स की बात से काटने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन आखिर गिल टीम के साथ क्यों नहीं दिखाई दे रहे और उन्होंने rohit sharma को इंस्टा से फॉलो आई मीन अनफॉलो क्यों किया, इसका जवाब वो नहीं दे पा रहे। देखने वाली बात यह होगी कि क्या गिल पर बीसीसीआई बाद में वैसे ही एक्शन लेगी जैसे ईशान किशन और श्रेयस अय्यर पे लिया। ये वर्ल्ड कप खत्म हो और टीम इंडिया वापस आए तब इन सारे राज से पर्दा उठेगा। लेकिन कल फिलहाल बारिश का पर्दा लग गया फ्लोरिडा में। इंडिया और कनाडा के बीच का मैच गीली आउटफील्ड की वजह से रद्द कर दिया गया और हालांकि कोई फर्क तो नहीं पड़ना था, कनाडा पहले से ही बाहर था, इंडिया पहले से अंदर था। अब सुपर एट में हम ऑस्ट्रेलिया, अफगानिस्तान और मोस्ट प्रोबेबली बांग्लादेश से खेलेंगे। इस बारे में कल और भी बात होगी। फिलहाल आप कमेंट करके बता दो कि क्या रोहित और गिल की लड़ाई की वजह आपके हिसाब से क्या हो सकती है। चैनल सब्सक्राइब करके जाना, Facebook पे देख रहे हो तो पेज को लाइक करना। Thank you for watching. कल मिलते हैं, जय हिंद।